कि नेपाल के कटमान्दू में बड़ा विवान हाथसा हुआ है इस हाथ से क्या एक वेडियो भी तेजी से वारर हुआ है जिसमें देखा जा सकता है कि कैसे विमान रनवे से उडान भरता है और रन भरने की कुछी सेकंड बाद उसी रनवे पे थोड़ी दूर पे गिरता है औ इसको इलाज के लिए नजदीकी अस्पताल में भरती कराया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है, यह वीडियो बड़ा भ्यावा है, आप देख सकते हैं कि कैसे रनवे से उडान भरता है, उडान भरने के कुछी सेकेंड बाद यह जाके उसी रनवे पर गिरता है, रनवे के बताया जा रहा है कि डिए कि पूर्वी हिस्से में खाई में जाके गिरता है, खाई में गिनने के साथ इसमें आग लगती है, आग लगने के बाद इसमें 18 लोगों की मौत होती है, 19 लोग-दो पाइलट और 17 तकनीशियन बताया रहा है, इसमें शामिल इसी दौरान ये हाथसा हो गया काटमांडू को इसके मुताबिक प्रत्रक्ष दर्सियों ने बताया कि उडान भरते समय विमान का फंप जमीन से टक्राने के बाद प्लड गया इसके बाद विमान में तुरन ताग लग गई और वह रनवे के पूर्वी हिस्से में खाई में ज लिया गया है और नजदीकी अस्पताल ले जाया गया है जहां उनके सिल में चोट लगी है और उनका इलाज जारी है वही मेडिया रिपोर्स के मुताबिक बिमान इस्थानिये स्वरे अलाइंस का था स्वरे लाइन्स सी आर जेट टूंडेट शेत्री जेट विमानों के जिन पर उतरना मुश्किल है और वर्प से ढकी चोटियां है जहां पहुंचना क्रूशल पाइलटों के लिए चुनोती भरा है पहाडों में मौसम भी तेजी से बदलता रहता है जिससे उड़ान के लिए खतरनाक परिस्तितियां पैदा हो जाती है बता दे नेपाल की आख अधिस्तान इंटरनेशनल एरलाइन्स का बीमान कट मांडू हवाई अद्डे के निकट गुरुगटना गरस्त हो गया था जिसमें सवार सभी एकसो सर्शक लोग की माउस हो गई थी उसी साल की शुरुवात में थाई एवरेज का एक बीमान इसी हवाई अद्डे के पास ग पुरुगटना गरस्त हो गया था जिसमें 113 लोग मारे गये थे लाली से श्टोरी में इतना ही बाक इंदेश दुनिया के तमाम फबरों के लिए बने रहे हैं लोकमत हिंदी के साथ नमस्कार